अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to top smarties drama serial fraud, जिसमें माया शजी की हकीकत अपनी सास और नंद को बता देती है। ड्रामा तो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो गया, अब तो देखने का बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है। आखिर अगली एपिसोड में क्या होगा आपसे मुकम्मल कहानी शेयर करूँगी। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल पर न्यू है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही बेल का नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप आसानी से देख सकें। माया जो कि शजी की हरकतों से बेहद तंग आ चुकी है, चलते चलते ही कभी उसका हाथ पकड़ लेता है तो कभी दुपट्टा। ये चीज़ तो उससे बर्दाश्त नहीं होती। ऊपर से ब्लैकमेल अलग करता है, तुम्हारे शोहर का तुम्हारी सारी हकीकत बता दूंगा। अब माया बहुत ज़्यादा डरने लगती है। वो शोहर जिसके साथ उसकी अंडरस्टैंडिंग होने लगी है, थोड़ा सा हंसी मजाक होने लगा है, उसको बाहर ले जाने लगा है, उस पर एतबार करने लगा है। ऐसे में माया सोचती है कि अगर शान को मेरी हकीकत पता चल गई तो मुझसे दूर हो जाएगा, मेरा घर कहीं दोबारा ना टूट जाए। वो नमाज़ पढ़ती है, दुआएं करती है, अल्लाह ताला के हजूर रोती है, या अल्लाह मेरी मदद करना। एक दिन जब माया बुटीक गई तो उसकी सास और नंद ऑफिस में बैठी बातें कर रही थी। तभी माया ऊपर से चली जाती है। Tuba को तो बहुत गुस्सा आ गया, तुम क्या छुप छुप के हमारी बातें सुनती रहती हो। अब तो माया भी बोल पड़ती है, मैं छुप कर तुम लोगों की बातें नहीं सुन रही, बल्कि तुम लोगों को कुछ बताने आई हूँ। अपनी ज़िंदगी का एक सच जो आपको नहीं पता, आपको बता देती हूँ। अब तो वो दोनों हैरानगी से एक दूसरे की तरफ देखती रही, लेकिन माया ने भी सोच लिया कि मैं सिर्फ अकेली परेशान क्यों हूँ और ये लोग मुझे तंग करते रहें, इन्हें भी थोड़ी सी परेशानी दे ही दूँ। तब वो उन्हें बता देती है, शज्जी जो कि Tuba तुम्हारा शोहर है, पहले वो मेरा शोहर रह चुका है। आप लोगों से तो मेरी पहली शादी की हकीकत नहीं छुपी ना, आप लोगों को तो सब पता है, लेकिन आप लोगों को ये नहीं पता कि मेरी शादी किससे हुई थी। तो मैं बता देती हूँ, मेरी शादी शज्जी से हुई थी। माया की इस बात के बाद तो दोनों माँ बेटी की पाँव तले ज़मीन ही खिसक गई, लेकिन Tuba, Tuba तो माया को उल्टा बुरा भला कहेगी, वो बिल्कुल भी माया की बात पर यकीन नहीं करेगी। माया की सास भी बज़ाहिर तो माया की बात पर यकीन नहीं करेगी, लेकिन बाद में शज्जी की हरकतें ज़रूर नोट करेगी कि जब माया उसके साथ अकेले में मिलती है तो वो कितना बेतकल्लुफ़ हो जाता है, और वो वाकई शक में पड़ जाएगी क्योंकि वो शज्जी की हकीकत के बारे में ज़्यादा कुछ नहीं जानती। बस Tuba ने कहा शादी करनी है तो शादी कर दी, उससे ज़्यादा उन्हें कुछ नहीं पता। अब सास जो है वो आहिस्ता आहिस्ता नोटिस करेगी तो उसे समझ आ जाएगी वाकई माया ठीक कह रही है, क्योंकि उससे पहले भी माया की बातों पर यकीन होता है कि माया झूठ नहीं बोलती, दिल की बिल्कुल साफ है। इस तरह शज्जी की हकीकत तो सबके सामने आ जाएगी।
दूसरी तरफ
हम ये भी देखेंगे माया का बाप अपनी बेटी को लेकर बहुत परेशान है, आखिर इसकी शादी अब किससे होगी। वो तो तलाल को भूलने का नाम ही नहीं लेती, उसकी तो जैसे ज़िंदगी ही उजड़ गई। ऐसे में नाइल, नाइल इनके सामने आकर खड़ा हो जाएगा, मामू जान मैं करूँगा शादी, मैं अपने गुनाहों की माफ़ी चाहता हूँ, इसके लिए मैं शादी करना चाहता हूँ, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दें और हाँ कर दें। बाप जिसने बेटी का घर भी बसाना है, इसलिए ज़्यादा देर तक गुस्सा नहीं कर सकता।
आखिरकार नाइल से उनकी दोस्ती हो ही जाएगी और नाइल की शादी माया की बहन से हो जाएगी। फ्रेंड्स, आपको ये प्रिडिक्शन कैसी लगी ज़रूर कमेंट्स में बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।